Welcome back friends in our youtube channel Unique Life Sciences, and today we will study about the ETS, Electron Transport System and Chemiosmosis. ETS क्या है? ETS respiration की लास्ट स्टेज है, इसमें NADH और FADH से ATP का निर्माण होता है। तो आज हम इसी के बारे में स्टडी करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। देखो, एरोबिक Respiration के बारे में पढ़ रहे थे हम लास्ट तीन वीडियो लेक्चर्स में। यदि आपने वो वीडियो लेक्चर नहीं देखे तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो एरोबिक Respiration में क्या होता है, ग्लूकोज ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऑक्सीडाइज होता है और उस दौरान एटीपी का निर्माण होता है और साथ में CO2 और वाटर का निर्माण भी बायो प्रोडक्ट के रूप में होता है। तो Respiration कंप्लीट कैसे होता है, अलग अलग स्टेप्स में कंप्लीट होता है। तो सबसे पहले क्या होता है, ग्लूकोज ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है पायरुवेट में। तो ग्लूकोज से पायरुवेट का निर्माण होता है, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, GLYCOLYSIS, जिसके बारे में हमने सेपरेट वीडियो लेक्चर में स्टडी कर ली, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ग्लूकोज से पायरुवेट का निर्माण होता है तो इसका आंशिक तौर पर क्या हो जाता है, ब्रेकडाउन हो जाता है। तो ग्लूकोज से पायरुवेट का निर्माण होना क्या कहलाता है, GLYCOLYSIS. तो GLYCOLYSIS के बाद में क्या होता है, पायरुवेट। अब ये ग्लाइको अब ये GLYCOLYSIS कहाँ कंप्लीट होता है, कोशिका द्रव्य में, यानी साइटोसोल में कंप्लीट होता है। अब जैसे ये पायरुवेट बनता है तो पायरुवेट एंटर करता है माइटोकॉन्ड्रिया में। तो माइटोकॉन्ड्रिया में पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम का निर्माण होता है और ये acetyl coenzyme citric acid cycle या KREBS CYCLE में एंटर करते हैं। और KREBS CYCLE में भी क्या होता है, कुछ मात्रा में एटीपी का निर्माण होता है और ज़्यादा मात्रा में एनएडीएच का निर्माण होता है। तो देखो, GLYCOLYSIS में भी बहुत कम एटीपी का निर्माण होता है और KREBS CYCLE में भी बहुत कम एटीपी का निर्माण होता है, लेकिन दूसरे हाई एनर्जी मॉलिक्यूल NADH और FADH2 का निर्माण होता है। अब ये NADH और FADH2 क्या होते हैं, हाई एनर्जी मॉलिक्यूल होते हैं, लेकिन इनको सेल एनर्जी करेंसी के रूप में यूज नहीं ले सकती। कोशिका एनर्जी कोशिका एनर्जी करेंसी के रूप में किसे यूज में लेती है, एटीपी को। तो क्या होता है, जो NADH और FADH2 बनते हैं उनको ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऑक्सीडाइज किया जाता है और उससे किसका निर्माण होता है, एटीपी का निर्माण होता है। और ये एटीपी कोशिका एनर्जी करेंसी के रूप में विभिन्न फंक्शंस को कंप्लीट करने के लिए यूज में लेती है। तो NADH और FADH2 से एटीपी का निर्माण होना क्या कहलाता है, oxidative phosphorylation. तो oxidative phosphorylation का मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में यदि फॉस्फोराइलेशन होता है और एटीपी का निर्माण होता है तो उसे बोलते हैं oxidative phosphorylation. ये दो स्टेप्स में कंप्लीट होता है, पहले इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता है इसमें और लास्ट में केमियोस्मोसिस होता है, जिसके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं oxidative phosphorylation. तो देखो oxidative phosphorylation क्या होता है।
Most of the free energy release during the oxidation of glucose to CO2 is retained in the reduced coenzyme NADH और FADH2। देखो हमने पहले अलग अलग स्टडी कर ली थी, GLYCOLYSIS की स्टडी कर ली थी, KREBS CYCLE की स्टडी कर ली थी। इसमें क्या होता है, कुछ मात्रा में एटीपी का निर्माण होता है और ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, एनएडीएच और FADH2 का निर्माण होता है। अब ये एनएडीएच और FADH हाई एनर्जी मॉलिक्यूल होते हैं, लेकिन क्या होता है, इन हाई एनर्जी मॉलिक्यूल्स को कोशिका अपने फंक्शंस को कंप्लीट करने के लिए यूज में नहीं ले सकती, ऊर्जा मुद्रा के रूप में या एनर्जी करेंसी के रूप में यूज नहीं ले सकती। तो क्या कर, किया जाता है, NADH and FADH2 are high energy molecule but cell can't use like energy currency for various function. तो एनर्जी करेंसी के रूप में क्या यूज में लिया जाता है, एटीपी। तो क्या करना पड़ेगा हमें, ये जो एनएडीएच और FADH2 है इनको एटीपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जैसे इसको हम इसी तरह, इस, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे एनएडीएच और FADH2 क्या है, कोई बैंक का चेक है। अब क्या होता है, हम किसी भी शॉप पर कोई सामान खरीदने जाते हैं तो वहाँ पर हम चेक देकर सामान नहीं खरीद सकते डायरेक्ट, क्योंकि हर दुकान वाला क्या करेगा, वो कैश लेगा। तो, तो कोशिका में जो एनएडीएच और FADH2 बनते हैं तो वो भी क्या है, एक चेक की तरह है, इनमें एनर्जी होती है लेकिन डायरेक्ट इनको यूज में नहीं लिया जा सकता है। तो इनको यूज में लेने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले इनको कैश में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जैसे हम चेक को ले जाते हैं पहले बैंक में, वहाँ पर हम उनको कैश में कन्वर्ट करवाते हैं और फिर उस कैश से हम सामान खरीदते हैं। उसी प्रकार से ये जो एनएडीएच और FADH2 बनते हैं उनको हम, उनको पहले हम ऑक्सीजन की उपस्थिति में एटीपी में कन्वर्ट करेंगे और इस एटीपी को हम विभिन्न सेल फंक्शंस में यूज में लेते हैं। These NADH and FADH2 are oxidized in the presence of oxygen and released energy used in formation of ATP. That's called oxidative phosphorylation. अब ये जो एनएडीएच और FADH2 होते हैं इनको ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऑक्सीडाइज किया जाता है और इस दौरान जो एनर्जी निकलती है उससे क्या, किसका निर्माण कर लिया जाता है, एटीपी का निर्माण कर लिया जाता है और इसे ही हम क्या कहते हैं, oxidative phosphorylation. Oxidative phosphorylation completes at inner membrane of mitochondria where series of electron carrier present. अब ये जो प्रोसेस होती है वो कहाँ पर कंप्लीट होती है oxidative phosphorylation की, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में। तो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में ये कंप्लीट होती है। इससे पहले हमने देखा GLYCOLYSIS कहाँ पर कंप्लीट होता है, कोशिका द्रव्य में, साइटोसोल में। KREBS CYCLE कहाँ पर कंप्लीट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया मैट्रिक्स में कंप्लीट होता है। और ये जो लास्ट स्टेज है RESPIRATION की वो कहाँ कंप्लीट होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन पर, क्योंकि इनर मेम्ब्रेन पर क्या प्रेजेंट होते हैं? इलेक्ट्रॉन कैरियर। तो उन इलेक्ट्रॉन कैरियर के द्वारा इनका ऑक्सीडेशन किया जाता है और एटीपी का निर्माण होता है। तो इससे पहले हमने देख लिया था कि GLYCOLYSIS में क्या-क्या निर्माण होता है एनर्जी के रूप में, दो एटीपी का और दो एनएडीएच का निर्माण होता है। फिर GLYCOLYSIS के बाद में जिस GLYCOLYSIS से क्या बनता है? पायरुवेट बनता है, और पायरुवेट कहाँ पर जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, और माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर करते हैं उससे एसिटाइल कोएंजाइम का निर्माण होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। और इस दौरान क्या होता है? दो एनएडीएच का निर्माण होता है। और लास्ट में ये KREBS CYCLE में एंटर करता है, KREBS CYCLE में सिक्स एनएडीएच का निर्माण होता है, टू एफएडीएच का निर्माण होता है और दो एटीपी या जीटीपी का निर्माण होता है। तो देखो यहाँ पर जो एनर्जी करेंसी है वो क्या है? एटीपी। वो बहुत कम मात्रा में बन रही है। जैसे दो एटीपी GLYCOLYSIS बने और दो एटीपी KREBS CYCLE में बने, लेकिन हमें सेल फंक्शंस के लिए इससे ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होती है। वो बाकी एनर्जी हमें एनएडीएच और एफएडीएच डी एच टू से प्राप्त होती है। हम यहाँ पर एनएडीएच टू और एफएडीएच टू का ऑक्सीडेशन करेंगे और उससे हमें एटीपी प्राप्त होंगे। देखो ये जो ईटीएस है या oxidative phosphorylation की प्रोसेस है वो कहाँ पर कंप्लीट होती है? माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन। तो माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं हम। तो माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर देखें तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? यह एक डबल मेम्ब्रेन वाला कोशिकांग है। तो इसमें एक आउटर मेम्ब्रेन होती है और एक इनर मेम्ब्रेन होती है। इसकी इनर मेम्ब्रेन के अंदर द्रव भरा रहता है जिसको हम मैट्रिक्स बोलते हैं। और ये जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो क्या होती है? फोल्डेड होती है, अंदर की तरफ अंतर्वलित होती है। और अंतर्वलित होने का कारण क्या है कि ये ज़्यादा सरफेस एरिया कवर कर सके। अब ये जो इनर मेम्ब्रेन होती है उस इनर मेम्ब्रेन के ऊपर, अब ये जो इनर मेम्ब्रेन होती है माइटोकॉन्ड्रिया की, उस इनर मेम्ब्रेन पर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन कैरियर पाए जाते हैं जो कि क्या होते हैं? इंट्रिंसिक प्रोटीन होते हैं। देखो सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या होता है? प्रोटीन पाई जाती हैं और ये प्रोटीन ही क्या करती हैं? इलेक्ट्रॉन कैरियर का कार्य करती हैं। तो इन्हीं इलेक्ट्रॉन कैरियर्स के कारण क्या होता है? oxidative phosphorylation होता है। इन्हीं के द्वारा एनएडीएच और एफएडीएच टू को एटीपी में कन्वर्ट किया जाता है। अभी जो अंदर उभार बनते हैं उनको हम बोलते हैं क्रिस्टी। ये जो इसके अंतर्वलन होने के कारण जो अंदर की तरफ इनर मेम्ब्रेन में उभार बन रहे हैं उनको बोलते हैं क्रिस्टी। और यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? बहुत सारे इलेक्ट्रॉन कैरियर प्रोटीन। तो यह है माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर।
अब नेक्स्ट देखते हैं structure of inner membrane of mitochondria. अब देखो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन पर क्या-क्या पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में अलग-अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉन कैरियर प्रेजेंट होते हैं, जो कि मेम्ब्रेन प्रोटीन होती हैं, जो क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करती हैं और उन्हें आगे की ओर ट्रांसपोर्ट करती हैं। There are many series of electron carrier present on the inner membrane. The four major respiratory enzyme complex of electron transport chain in inner membrane of mitochondria. देखो यहाँ पर चार मुख्य प्रकार के एंजाइम कॉम्प्लेक्स पाए जाते हैं इनर मेम्ब्रेन में, जो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट करते हैं, कहाँ से, एनएडीएच और एफएडीएच2 से, और इनको ऑक्सीडाइज करते हैं। ये चार मुख्य कॉम्प्लेक्स हैं जिनके बारे में हम स्टडी करेंगे जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम का कार्य करते हैं। तो इसमें चार कौन-कौन से कॉम्प्लेक्स है, इसमें फर्स्ट कॉम्प्लेक्स है कॉम्प्लेक्स फर्स्ट, इनको रोमन संख्या के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है और इनका जो स्पेसिफिक नाम है वो अलग होता है। जैसे कॉम्प्लेक्स फर्स्ट का नाम है एनएडीएच डिहाइड्रोजिनेज, ये क्या करता है, एनएडीएच का ऑक्सीडेशन करता है। ये क्या करेगा, एनएडीएच जो बनता है KREBS CYCLE और GLYCOLYSIS के दौरान उसका ऑक्सीडेशन कौन करेगा, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट। ये कॉम्प्लेक्स फर्स्ट क्या है, इसमें अलग-अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉन कैरियर प्रेजेंट होते हैं जो क्या करते हैं, एनएडीएच2 को इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में तोड़ते हैं और इन इलेक्ट्रॉन को आगे की ओर ट्रांसपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट है कॉम्प्लेक्स सेकंड। कॉम्प्लेक्स सेकंड को बोलते हैं सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। अब देखो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज के बारे में हम पहले स्टडी कर चुके हैं कि जो KREBS CYCLE होता है, तो KREBS CYCLE के दौरान सक्सीनेट से फ्यूमरेट का निर्माण होता है, और जब सक्सीनेट से फ्यूमरेट का निर्माण होता है तो उस दौरान क्या बनता है, एफएडीएच2। अब ये जो एफएडीएच2 होता है वो कॉम्प्लेक्स सेकंड के द्वारा क्या किया जाता है, ऑक्सीडाइज किया जाता है, इसीलिए इसका नाम क्या हुआ, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। नेक्स्ट है थर्ड, कॉम्प्लेक्स थर्ड, जिसको हम साइटोक्रोम बी सी वन कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और लास्ट है कॉम्प्लेक्स फोर, जो क्या है, साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज। तो ये चारों कॉम्प्लेक्स मिलकर क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट करते हैं। अब ये किस प्रकार से एफएडीएच और एनएडीएच से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट करते हैं, इसके बारे में हम डिटेल से स्टडी करते हैं। देखो हमारे सामने डायग्राम में क्या है, electron transport chain inside mitochondria. अब जो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन होती है, जिसके बारे में हमने पहले पढ़ लिया कि उसमें चार प्रकार के मुख्य कॉम्प्लेक्स पाए जाते हैं। यहाँ पर आपको चार कॉम्प्लेक्स दिख रहे होंगे और पांचवा कॉम्प्लेक्स भी दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पर हम उन्हीं कॉम्प्लेक्स के बारे में बात करेंगे पहले जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट करते हैं। जो पांचवा कॉम्प्लेक्स होता है वो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट नहीं करता, वो क्या करता है, एटीपी का निर्माण करता है। तो उसके बारे में अलग से स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखो यहाँ पर हमें दिख रहा है, यह है कॉम्प्लेक्स फर्स्ट, यह है कॉम्प्लेक्स सेकंड, यह है कॉम्प्लेक्स थर्ड और यह है कॉम्प्लेक्स फोर और यह है कॉम्प्लेक्स फाइव। तो सबसे पहले देखो कॉम्प्लेक्स फर्स्ट, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट को हमने क्या बोला था, एनएडीएच डीहाइड्रोजिनेज, जो क्या कार्य करेगा, एनएडीएच को पहले उसको प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन में ब्रेक डाउन करेगा। एनएडीएच में क्या है, हाइड्रोजन है। अब वहां से हाइड्रोजन का ब्रेकडाउन होगा और हाइड्रोजन का ब्रेकडाउन किस में होगा आगे, जब NADH2 से हाइड्रोजन को निकाला जाता है या इलेक्ट्रॉन को निकाला जाता है तो क्या होता है, NADH2 का ऑक्सीडेशन हो जाता है। तो ये क्या करता है, NADH2 का ऑक्सीडेशन करता है। कॉम्प्लेक्स फर्स्ट क्या करता है, जो जिसको हम NADH जिसको हम NADH रिडक्टेज भी बोलते हैं, वो क्या कार्य करता है, NADH2 का ऑक्सीडेशन करता है। और ऑक्सीडेशन का हमें पता है ऑक्सीडेशन किसे कहते हैं कि हाइड्रोजन का निकलना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो इस NADH से क्या होगा, हाइड्रोजन निकल जाएगा। अब हाइड्रोजन जो निकलेगा उसका आगे ब्रेकडाउन होगा, उससे प्रोटॉन का निर्माण होगा और इलेक्ट्रॉन का निर्माण होगा। अभी जो प्रोटॉन का निर्माण होता है तो उनको तो पंप कर दिया जाता है अंदर की तरफ। यहाँ पर देखो अंदर की साइड कौन सी है और बाहर की साइड कौन सी है। ये जो साइड है वो तो साइड है मैट्रिक्स वाली साइड, अंदर की साइड हो गई, और ये बाहर वाली साइड होगी। अब ये जो इनर मेम्ब्रेन है तो इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस होता है। तो ये जो प्रोटॉन बनते हैं इस दौरान, उन प्रोटॉन को इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में पंप कर दिया जाता है, और जो इलेक्ट्रॉन बनते हैं उन इलेक्ट्रॉन को किसके द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाता है, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स के द्वारा। अब जैसे ही सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है वो एफएमएन होता है। एफएमएन यानी फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड। ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का कार्य करता है और जैसे ही इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो उसका क्या हो जाता है, रिडक्शन हो जाता है। और रिडक्शन होने के बाद में क्या करेगा, अब यह इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे एक्सेप्टर के पास जाएगा। अब ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है एफएमएन से कहाँ जाएगा, नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास। अब नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास कैसे जाएगा, जब नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर की क्षमता इससे ज़्यादा होगी, कि क्या क्षमता इससे ज़्यादा होगी कि वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ आकर्षित कर सके। तो क्या होता है, एफएमएन से ये कहाँ पर जाएगा, एफईएस की तरफ, जो क्या है कि आयरन सल्फर प्रोटीन है। तो एफएमएन से आयरन सल्फर प्रोटीन की तरफ जाता है, तो ये क्या होता है, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट में होता है। अब ये एफएमएन से एफईएस जाता है और एफईएस से इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में एक और इलेक्ट्रॉन कैरियर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं कोएंजाइम क्यू, या इसको यूबिक्विनोन भी बोलते हैं। कोएंजाइम क्यू भी बोलते हैं और इसको यूबिक्विनोन भी बोलते हैं। और जैसे ये इलेक्ट्रॉन कैरियर यूबिक्विनोन के पास जाता है तो वो यूबिक्विनोल में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो यूबिक्विनोन होता है वो एकमात्र इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है जो जो किसी प्रोटीन से बाइंड नहीं रहता है। तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में ऐसा कौन सा इलेक्ट्रॉन कैरियर है जो किसी प्रोटीन से बाइंड नहीं रहता है। तो कोएंजाइम क्यू या यूबिक्विनोन क्या होता है, एकमात्र ऐसा इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है जिससे किसी प्रोटीन से बंधित नहीं रहता है। अभी यहाँ से देखो कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से जो अब देखो ये कॉम्प्लेक्स फर्स्ट में क्या हुआ, एनएडीएच से इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का ब्रेकडाउन हुआ, प्रोटॉन को अंदर की तरफ पंप कर दिया गया और इलेक्ट्रॉन को एफएमएन और एफईएस से होते हुए कहाँ कर दिया, एंजाइम क्यू में ट्रांसपोर्ट कर दिया गया। अब जो दूसरा कॉम्प्लेक्स है वो दूसरा कॉम्प्लेक्स देखो, दूसरा कॉम्प्लेक्स कौन सा है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। तो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज के बारे में हमें पता है क्या कार्य करता है, एफ ए डी एच टू का ऑक्सीडेशन करता है। और जब एफ ए डी एच टू का ऑक्सीडेशन करता है तो इस दौरान भी क्या बनते हैं, प्रोटॉन बनते हैं और इलेक्ट्रॉन बनते हैं। और एफ ए डी एच टू से भी जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उन इलेक्ट्रॉन को भी किसके द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है, कोएंजाइम क्यू के द्वारा। तो देखो कोएंजाइम क्यू दोनों के लिए कॉमन है। कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उनको भी कोएंजाइम क्यू या यूबीक्विनोन के द्वारा ग्रहण किया जाता है, और कॉम्प्लेक्स सेकंड से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं उनको भी किसके द्वारा ग्रहण किया जाता है, कोएंजाइम क्यू के द्वारा। अभी जो कोएंजाइम क्यू या यूबीक्विनोन है वो क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन ग्रहण के कारण इसका रिडक्शन हो गया। अब ये इन इलेक्ट्रॉन्स को आगे की ओर ट्रांसपोर्ट करेगा, नेक्स्ट कैरियर के ऊपर ट्रांसपोर्ट करेगा। तो नेक्स्ट कैरियर के ऊपर ये करेगा कॉम्प्लेक्स थर्ड में। तो कॉम्प्लेक्स थर्ड में क्या होता है, साइटोक्रोम बी सी वन। तो साइटोक्रोम बी सी वन में अलग अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉन कैरियर पाए जाते हैं, जहां पर साइटोक्रोम बी हो गया, एफ ई एस हो गई और साइटोक्रोम सी हो गया। ये जो एफ ई एस और एफ एम एन है वो लगभग सभी में पाए जाते हैं, कॉमन होते हैं। ये जो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो कोएंजाइम क्यू से कहाँ पर ट्रांसपोर्ट होगा, साइटोक्रोम बी पे, साइटोक्रोम बी से एफ ई एस पे और साइटोक्रोम सी वन पर। तो कॉम्प्लेक्स थर्ड में इन इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट होगा और इस दौरान क्या होगा, दो प्रोटॉन निकले थे उनको इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में पंप कर दिया जाता है। देखो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स फर्स्ट भी प्रोटॉन अंदर की ओर पंप कर रहा था और कॉम्प्लेक्स थर्ड भी अंदर की ओर प्रोटॉन पंप कर रहा है, लेकिन एफ ए डी एच टू क्या करता है, अंदर की ओर प्रोटॉन पंप नहीं कर पाता है। तो कॉम्प्लेक्स फर्स्ट और कॉम्प्लेक्स थर्ड क्या कर रहे हैं, अंदर की ओर प्रोटॉन पंप कर रहे हैं। अभी जो इलेक्ट्रॉन है ये इलेक्ट्रॉन पेयर नेक्स्ट कैरियर की तरफ ट्रांसपोर्ट होते हैं, वो है कैरियर साइटोक्रोम सी। अभी जो साइटोक्रोम सी है वो साइटोक्रोम सी कहाँ पर प्रेजेंट होती है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में, यानी इनर मेम्ब्रेन के बाहर की ओर प्रेजेंट होता है। तो ये यहाँ पर बाहर की ओर प्रेजेंट होता है साइटोक्रोम सी, जो एक मोबाइल कैरियर है। तो यहाँ से ये साइटोक्रोम सी वन से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और इन इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट करेगा किसकी तरफ, कॉम्प्लेक्स फोर की तरफ। और कॉम्प्लेक्स फोर में क्या पाए जाते हैं, cytochrome A, cytochrome A three और इसके साथ इसमें दो कॉपर सेंटर और पाए जाते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन उन कैरियर के थ्रू होते हुए लास्ट में कहाँ पर चले जाएगा, ऑक्सीजन के ऊपर। और ऑक्सीजन क्या करेगा, दो प्रोटॉन के साथ रिएक्शन करके वाटर का निर्माण कर लेगा। तो क्या होगा, यहाँ पर ऑक्सीजन भी यूज में आ गई। अब देखो इससे पहले हमने कहाँ कहाँ देख लिया था, GLYCOLYSIS में ऑक्सीजन यूज में नहीं आई थी, KREBS CYCLE में भी ऑक्सीजन यूज में नहीं आई थी, लेकिन ईटीएस के भी लास्ट स्टेप में कहाँ क्या हुआ, ऑक्सीजन यूज में आई, तभी इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, oxidative phosphorylation. तो इसमें जैसे ये इलेक्ट्रॉन पेयर ऑक्सीजन पर ट्रांसफर होता है तो वो प्रोटॉन के साथ रिएक्शन करके वाटर का निर्माण कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर ऑक्सीजन भी यूज में आ गई और वाटर का निर्माण भी हो गया, लेकिन हमें निर्माण किसका करना था, एटीपी का, और वो एटीपी का निर्माण अभी तक नहीं हुआ। इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट हो चुका है, इलेक्ट्रॉन कहाँ से निकले, एनएडीएच टू निकले और एफएडीएच से निकले, और ये लास्ट में कहाँ पर आ गए, ऑक्सीजन पर आ गए और वाटर का निर्माण हो गया। लेकिन अभी तक किसका निर्माण नहीं हुआ, जो हमें चाहिए वो क्या चाहिए, एटीपी चाहिए, और एटीपी का निर्माण अभी तक नहीं हुआ। अब एटीपी का निर्माण कैसे होता है, देखो देखो इस दौरान क्या हो रहा था, कॉम्प्लेक्स फर्स्ट के द्वारा, कॉम्प्लेक्स थर्ड के द्वारा और कॉम्प्लेक्स फोर के द्वारा क्या किया जा रहा था, ये जो प्रोटॉन है इन प्रोटॉन को मैट्रिक्स से इनर मेम्ब्रेन स्पेस की तरफ पंप किया जा रहा था। तो लगातार इन प्रोटॉन को मैट्रिक्स से इनर मेम्ब्रेन स्पेस की तरफ ट्रांसपोर्ट करने से क्या होता है, जो ये इनर मेम्ब्रेन, ये जो इंटर मेम्ब्रेन स्पेस होता है, उस इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में क्या हो जाता है, प्रोटॉन ग्रेडियंट बढ़ जाता है, यानी वहाँ पर चार्ज ज़्यादा हो जाएगा, प्रोटॉन की प्रवणता ज़्यादा हो जाएगी और अंदर की तरफ कम हो जाएगी। तो इस तरफ पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाएगा और इस तरफ कम हो जाएगा। तो क्या होता है, प्रोटॉन की सांद्रता एक तरफ बढ़ गई तो प्रोटॉन वापस उस तरफ आना चाहेंगे इक्विलिब्रि-, इक्विलिब्रियम स्थापित करने के लिए, लेकिन क्या होता है, ये प्रोटॉन आसानी से इस झिल्ली से गुजर नहीं सकते हैं। तो आ-, ये इस झिल्ली से गुजर नहीं सकते, तो इस, तो इन प्रोटॉन्स को झिल्ली के आर पार गुजरने के लिए स्पेशल टाइप के प्रोटॉन पंप की आवश्यकता होगी, और वो प्रोटॉन पंप क्या कहलाता है, एटीपी सिंथेज। अब इससे क्या हुआ, यहाँ पर जो प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ गई, वो प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ने के कारण यहाँ पर प्रोटॉन ग्रेडियंट बढ़ गया, प्रोटॉन ग्रेडियंट बढ़ गया तो वो एक प्रोटीन, तो वो एक प्रोटॉन मोटिव फोर्स जनरेट करेंगे। अब वो जो फोर्स जनरेट होगा, तो जैसे मान लो यहाँ पर बहुत सारे प्रोटॉन है, वो प्रोटॉन एक साथ इस प्रोटॉन पंप के से गुजरेंगे, तो प्रोटॉन पंप से गुजरेंगे तो वहाँ पर कुछ एनर्जी निकलेगी, एनर्जी को एटीपी का निर्माण करने में यूज में ले लिया जाता है, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, एटीपी सिंथेज कहते हैं। अब इसको आगे हम और डिटेल से देखते हैं। देखो इस डायग्राम में हम और डिटेल से देखते हैं, इसमें ये इनर मेम्ब्रेन स्पेस है, ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है और ये मैट्रिक्स है। इसमें हमें चार कॉम्प्लेक्स दिखाई दे रहे हैं, ये है कॉम्प्लेक्स फर्स्ट, ये है कॉम्प्लेक्स सेकंड और ये है कॉम्प्लेक्स थर्ड, लास्ट में कॉम्प्लेक्स फोर। तो देखो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स फर्स्ट के बाद में कॉम्प्लेक्स सेकंड नहीं है। न्यू एनसीईआरटी बुक्स में भी इसी प्रकार का डायग्राम दिया गया है। क्यों दिया गया है ये आपको पता चल जाएगा, क्योंकि कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो भी कहाँ पर जाते हैं, यूबीक्यूनॉल में, और सेकंड से जो निकलते हैं वो भी यूबीक्यूनोन में, और इसके बाद में वो कॉम्प्लेक्स थर्ड में जाते हैं। तो ये दोनों के बीच में कॉमन होता है, इसलिए कॉम्प्लेक्स फर्स्ट और कॉम्प्लेक्स सेकंड के बीच में हम कॉम्प्लेक्स थर्ड दिखाते हैं। तो देखो सबसे पहले एन ए डी एच का ब्रेकडाउन होता है एन ए डी में, और इस दौरान क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और प्रोटॉन निकलते हैं। प्रोटॉन को अंदर की तरफ इनर मेम्ब्रेन स्पेस में पंप कर दिया गया, और ये जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स फर्स्ट में जो इलेक्ट्रॉन कैरियर है अलग अलग उनके द्वारा ग्रहण किया जाता है। तो सबसे पहले एफ एम एन के द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जाता है, फिर एफ ई एस जो कि आयरन सल्फर प्रोटीन है उसके द्वारा ग्रहण किया जाता है, और इसके बाद में इलेक्ट्रॉन बाहर की ओर ट्रांसपोर्ट किया जाता है किस पर, यूबीक्यूनॉल पर। यूबीक्यूनॉल पर जिसको हम कोएंजाइम क्यू भी बोलते हैं। और जैसे ही यूबीक्यूनॉन पर इलेक्ट्रॉन आता है तो वह यूबीक्यूनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। इसी प्रकार से देखते हैं कॉम्प्लेक्स सेकंड जिसको हम सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज बोलते हैं। तो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज क्यों बोलते हैं? KREBS CYCLE में जब सक्सीनेट से फ्यूमरेट का निर्माण होता है तो उसी दौरान क्या होता है, एफ ए डी एच का निर्माण होता है, और ये उसी एफ ए डी एच का ऑक्सीडेशन कहाँ पर होता है, कॉम्प्लेक्स सेकंड में। तो एफ ए डी एच से जो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो किसके द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, पहले एफ ई एस के द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, और ये बाद में किसके द्वारा कर लिए जाते हैं, यूबीक्विनॉल के द्वारा। तो कॉम्प्लेक्स फर्स्ट से और कॉम्प्लेक्स सेकंड दोनों से जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो किसके द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, यूबीक्विनोन के द्वारा। और यूबीक्विनोन जैसे ही इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसका रिडक्शन हो जाता है, और रिडक्शन होने के बाद वह यूबीक्विनोल में कन्वर्ट हो जाता है। पहले क्विनोन में रहता है और रिडक्शन होने के बाद में क्विनोल में कन्वर्ट हो जाता है। और जैसे ही ये यूबीक्विनोल में कन्वर्ट होता है तो इन इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट होता है कॉम्प्लेक्स थर्ड में। तो कॉम्प्लेक्स थर्ड क्या है, कॉम्प्लेक्स थर्ड है साइटोक्रोम बी सी वन। तो इसमें क्या होता है, यूबीक्विनोल से इलेक्ट्रॉन कहाँ पर आता है, सबसे पहले साइटोक्रोम बी पर, साइटोक्रोम बी से आता है ये एफ ई एस पर, और एफ ई एस से जाता है ये साइटोक्रोम सी वन पर। तो लास्ट में साइटोक्रोम सी वन से ये बाहर की ओर ट्रांसपोर्ट होता है किस पर, साइटोक्रोम सी पर। और साइटोक्रोम सी है वो क्या है, एक मोबाइल कैरियर ट्रांसपोर्ट है, जो यहाँ कॉम्प्लेक्स थर्ड से इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और, और यहाँ से इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके कॉम्प्लेक्स फोर की तरफ आएगा, और कॉम्प्लेक्स फोर पर आकर क्या करेगा, कॉम्प्लेक्स फोर क्या है, साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज। तो साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज के में क्या होता है, दो कॉपर सेंटर होते हैं और साइटोक्रोम ए और साइटोक्रोम ए थ्री होता है। तो सबसे पहले ये जो साइटोक्रोम सी होता है वो साइ-, उस साइटोक्रोम सी से इलेक्ट्रॉन कहाँ पर ट्रांसपोर्ट होता है, कॉपर सेंटर पर। कॉपर सेंटर वन भी बोल सकते हैं जिसको हम।
कॉपर सेंटर वन से ट्रांसपोर्ट होता है साइटोक्रोम ए पर, साइटोक्रोम ए से ट्रांसफर होता है साइटोक्रोम ए थ्री पर, और लास्ट में कॉपर सेंटर टू पर ट्रांसफर हो जाता है। और अंत में कॉपर सेंटर टू से यह इलेक्ट्रॉन पेयर ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो जाता है। और ऑक्सीजन पर ट्रांसफर होते ही ऑक्सीजन क्या कर लेता है, दो प्रोटॉन के साथ मिलकर प्रोटॉन दो प्रोटॉन के साथ मिलकर वाटर मॉलिक्यूल का निर्माण कर लेता है। तो वाटर का निर्माण यहाँ पर हो गया ऑक्सीजन की उपस्थिति में, लेकिन किसका निर्माण अभी तक नहीं हुआ, एटीपी का निर्माण जो हमें चाहिए। एटीपी का निर्माण क्या कैसे होगा, क्योंकि यहाँ पर लगातार प्रोटॉन का पंप अंदर की तरफ किया जा रहा है, कहाँ पर, इनर मेम्ब्रेन स्पेस में। तो इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में क्या हो जाता है, प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ जाती है। और प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ने से क्या हुआ होता है, झिल्ली क्या करना चाहती है कि दोनों तरफ प्रोटॉन की सांद्रता बराबर बनी रहे। तो बराबर बनी रहेगी तो क्या होगा, प्रोटॉन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स की तरफ आएंगे। अब ये इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स की तरफ झिल्ली के द्वारा नहीं आ सकते, क्योंकि डायरेक्ट झिल्ली के द्वारा प्रोटॉन्स या कोई भी आयन आसानी से नहीं आ सकते। तो इसके लिए क्या आवश्यक होता है, कोई प्रोटीन कैरियर आवश्यक होता है या कोई प्रोटॉन पंप आवश्यक होता है। तो प्रोटॉन पंप के द्वारा क्या किया जाता है, इन प्रोटॉन्स को इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से वापस मैट्रिक्स में ट्रांसपोर्ट किया जाता है। और जो पंप होता है उस पंप को बोलते हैं एटीपेज। एटीपेज पंप से किस प्रकार से एटीपी का निर्माण होता है, इस इसको समझाने के लिए एक थ्योरी दी गई थी जिसका नाम है chemiosmotic theory. तो पहले हम उसको देखते हैं। तो अब देखते हैं chemiosmotic theory क्या है। तो chemiosmotic theory क्या है, तो this theory proposed by Peter Michel to explain the ATP synthesis by oxidative phosphorylation. तो ये थ्योरी किसके द्वारा की किस तो ये थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी, पीटर मिशेल नाम के साइंटिस्ट थे जिनके द्वारा ये दी गई थी। तो इन्होंने क्या समझाने की कोशिश की थी कि ये जो oxidative phosphorylation होता है, तो हमने इससे पहले क्या देख लिया कि इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट होता है और लास्ट में जो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है और जल का निर्माण कर लिया जाता है। लेकिन इससे एटीपी का निर्माण कहाँ हो रहा है और कैसे होता है, इसको समझाने के लिए इन्होंने ये chemiosmotic theory दी थी। तो इस थ्योरी में क्या समझाया था इन्होंने, this model based upon active transport of ions. तो ये मॉडल प्रोटॉन्स के एक्टिव ट्रांसपोर्ट पर बेस्ड है। During transport of electrons many protons pump from matrix to intermembrane space. अभी जैसे ही ज, तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलती है तो उस दौरान विभिन्न कॉम्प्लेक्सेस तो उस दौरान विभिन्न कॉम्प्लेक्स के द्वारा क्या किया जाता है, प्रोटॉन्स को इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में पंप किया जाता है, मैट्रिक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। तो इससे क्या होता है, मैट्रिक्स में प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ गई, प्रोटॉन की सांद्रता बढ़ गई तो प्रोटॉन्स वापस कहाँ पर आना चाहेंगे, मैट्रिक्स की तरफ आना चाहेंगे, लेकिन आसानी से वो मैट्रिक्स में नहीं आ सकते क्योंकि झिल्ली के द्वारा आयंस आसानी से नहीं गुजर सकते हैं। तो इनको गुजरने के लिए एक विशेष प्रकार की प्रोटीन की आवश्यकता होती है और उस प्रोटीन को हम क्या बोलते हैं, एटीपेज। अब इस एटीपेज के द्वारा क्या किया जाता है, इन प्रोटॉन को पंप किया जाता है। This one side transport of proton creates proton gradient inside inter membrane because proton can't pass back through membrane without using a proton pump. तो लगातार अंदर की ओर पंप होने से क्या होता है, अंदर प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता है और प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता है तो वो वापस आ भी नहीं पाते हैं। क्यों नहीं आ पाते हैं, क्योंकि झिल्ली से नहीं गुजर पाते हैं। तो इसके लिए इन्हें एक विशेष प्रकार की प्रोटीन की आवश्यकता होती है और उसका नाम है ATPase. A proton pump present in inner membrane of mitochondria by through proton pump back by proton motive force. तो इस एटीपेज पंप के द्वारा क्या किया जाता है, इन प्रोटॉन्स को वापस से मैट्रिक्स में पंप किया जाता है। और क्योंकि यहाँ पर प्रोटॉन की सांद्रता एक तरफ ज़्यादा है तो जैसे ही वो प्रोटॉन वापस से कम सांद्रता की तरफ आएंगे तो कम सांद्रता की तरफ आएंगे तो एक फोर्स के साथ आएंगे, उस फोर्स को बोलते हैं प्रोटॉन मोटिव फोर्स। तो प्रोटॉन मोटिव फोर्स के कारण क्या होगा, वहाँ पर एनर्जी निकलेगी उस और उस एनर्जी को क्या कर लिया जाता है, एटीपी का सिंथेसिस करने में यूज में ले लिया जाता है। क्योंकि जैसे ही बहुत प्रेशर के साथ प्रोटॉन इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स की तरफ गुजरेंगे तो अत्यधिक मात्रा में एनर्जी निकलेगी और उस एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया जाता है, एडीपी से एटीपी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। और ये एटीपी हमारे सेल्स के द्वारा विभिन्न फंक्शंस में यूज में ले लिए जाते हैं। When protons do flow back into the matrix, the energy is dissipated, some of its being used to drive the synthesis of ATP from ADP and inorganic phosphate in matrix. क्योंकि जैसे ही ये जो प्रोटॉन इंटरमेम्ब्रेन से मैट्रिक्स की तरफ आते हैं तो एनर्जी निकलती है और इस एनर्जी से क्या किया जाता है, एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को जोड़ दिया जाता है और एटीपी का निर्माण हो जाता है। और ये एटीपी कोशिका के द्वारा विभिन्न फंक्शंस में यूज में ले लिया जाता है। तो ये हमने पढ़ा क्या कि oxidative phosphorylation में एटीपी का निर्माण कैसे होता है, जो chemiosmotic theory के द्वारा समझाया गया है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा कि ये जो एनएडीएच और एफएडीएच2 होते हैं उससे इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और प्रोटॉन निकलते हैं। प्रोटॉन्स को अंदर की तरफ पंप कर दिया जाता है और इलेक्ट्रॉन्स को एक कैरियर से दूसरे कैरियर की ओर ट्रांसपोर्ट करके कहाँ पर भेज दिया जाता है, ऑक्सीजन के पास। और ऑक्सीजन जैसे ही ऑक्सीजन पर जैसे इलेक्ट्रॉन आता है तो वो क्या करती है, प्रोटॉन से रिएक्शन करती है और प्रोटॉन से रिएक्शन करके किसका निर्माण कर लेती है, वाटर का निर्माण कर लेती है। और अंत में जैसे ये प्रोटॉन वापस से एटीपेज पंप के द्वारा अंदर की तरफ पंप किए जाते हैं तो उससे एटीपी का निर्माण कर लिया जाता है। तो ये था ईटीएस या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम और chemiosmotic theory. में हमने क्या पढ़ा कि एनएडीएच और एफएडीएच2 से एटीपी का निर्माण किस प्रकार होता है। तो आई होप यह वीडियो लेक्चर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और यदि आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद।